नमस्कार, आपका मेरे किचन में स्वागत है। आप हमारी शुद्ध शाकाहारी रेसिपीज़ को घर पर ज़रूर ट्राई करें। आज मैं जो रेसिपीज़ आपके लिए लेकर आई हूँ वह है फ्राइड इडली, और देखते हैं कि हम ये फ्राइड इडली कैसे बना सकते हैं। इसके लिए जो चाहिए वह है, हमने इडलियों को काट कर, बारीक काट कर रखा हुआ है। एक साइड में एक बाउल में इडलियाँ हैं, एक बाउल में हमने बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च ली है। दोनों की क्वांटिटी वन वन है। एक में हमने एक बाउल में एक कटा हुआ टमाटर, हल्दी, अजवाइन, राई, नमक, लाल मिर्च, नमकीन, नीम की पत्ती, हरा धनिया का इस्तेमाल हम इडली बनाने में करेंगे। तो चलो दोस्तों, बनाते हैं फ्राइड इडली। एक फ्राई पैन में हमने एक चम्मच तेल में राई और अजवाइन डालकर तीन चार नीम की पत्ती डाली है। फिर उसके बाद में हमने उसमें बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च डाले हैं। अब इनको हम भूनेंगे जब तक कि ये हल्के ब्राउन ना हो जाएं, तब तक हम इन्हें चलाते रहेंगे। देखिए ये हल्के ब्राउन हो चुके हैं। अब हमने इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाला है और इसे भी हम तब तक चलाएंगे जब तक कि ये पक ना जाए। इसके लिए सबसे पहले हम इसमें हमने नमक लिया है। आप अपनी इच्छा अनुसार नमक का प्रयोग इसमें कर सकते हैं। मैंने एक चम्मच नमक लिया है। ये मैंने इसमें हाफ चम्मच मैंने इसमें हल्दी ली है और मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अभी हम इसमें लाल मिर्च नहीं डालेंगे, लाल मिर्च हम बाद में ऐड करेंगे। पहले टमाटर को पक जाने देंगे। इसे ढक के हमने दो मिनट के लिए छोड़ दिया है। दो मिनट बाद में हम इसे चलाएंगे। पहले लाल मिर्च डाल लेते हैं। मैंने इसमें डेढ़ चम्मच लाल मिर्च डाली है। अब मैं इसे चलाऊंगी। ये एकदम सूखे हैं क्योंकि इडली भी सूखी है और मसाला भी सूखे है, इसके लिए हमने इसमें थोड़ा सा मामूली सा पानी ऐड कर दिया है, जिससे कि इडली में मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। इसलिए हमने मामूली सा पानी इसमें ऐड किया है। टू या थ्री स्पून पानी का इस्तेमाल किया है। अब ये अब हम इसमें चलाएंगे और इसमें हमने हमारी कटी हुई इडलियाँ डाल दी है। अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमारी इडलियाँ बनकर एकदम तैयार है। अब हम इन्हें एक बाउल में डालेंगे। हमने ऊपर से इसमें सॉस का इस्तेमाल किया है और नमकीन का। अगर सीमित साधनों से ये बना वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे आने वाली वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।